नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका CTET 2023 परीक्षा में सम्मिलित होने वाले सभी शिक्षक शिक्षिकाओं का। पहला क्वेश्चन हम शुरुआत करते हैं बिना आपका समय बर्बाद करते हुए। हावर्ड गार्डनर का बुद्धि का सिद्धांत बल देता है, किस पर बल देता है? सामान्य बुद्धि पर। सामान्य बुद्धि पर तो बल नहीं देता है, क्योंकि हावर्ड गार्डनर का सिद्धांत है विशेषीकरण बुद्धि पर, कोई विशेष बुद्धि, विशेष गुण पर। विद्यालय में आवश्यक सामान समान योग्यताओं पर, ये भी एक सामान्य बात हो गई, ये समान योग्यताएं हो गई तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। प्रत्येक व्यक्ति की विलक्षण योग्यताओं पर बिल्कुल सही, यही ऑप्शन हमारा सही जाएगा। हावर्ड गार्डनर का जो सिद्धांत है वो विशेष लक्षणों पर, यानी प्रत्येक व्यक्ति के अंदर कुछ विशेष गुण होते हैं, इस बात पर बल देता है, तो विलक्षण योग्यताओं पर बल देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में जेंडर रूढ़िवादिता से बचने के लिए एक शिक्षक को लड़के लड़कियों को एक साथ अपारंपरिक भूमिका में रखना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, पारंपरिक भूमिका में नहीं, अपारंपरिक भूमिका में रखना चाहिए, तो ऑप्शन सही है, बिल्कुल सही है। अच्छी लड़की, देखिए अच्छी लड़की, अच्छा लड़का, लड़की लड़का शब्द यूज कर रहे हो तो इसका मतलब आप रूढ़िवादिता को बढ़ावा दे रहे हो। कुश्ती में भाग लेने के लिए लड़कियों को निरुत्साहित निरुत्साहित करना गलत। लड़कियों को, लड़के लड़कियों कुछ भी नहीं, कुश्ती में भाग लेने के लिए कक्षा के सभी छात्रों को उत्साहित करना, तब तो ये समान होगा, नहीं तो समान हो ही नहीं जाएगा, रूढ़िवादिता फिर बढ़ जाएगी। <clears throat> लड़कों को जोखिम उठाने और निर्भीक बनने के लिए लड़का लड़की शब्द कहीं पर यूज नहीं होगा, सबके लिए समान शब्द यूज करें तो ये रूढ़िवादिता से बचेंगे, नहीं तो बढ़ावा हो गया। तो ऑप्शन नंबर हमारा एक सही चला जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय को किसके लिए अभिव्यक्त, किसके लिए व्यक्तिगत भिन्नताओं को पूरा करना चाहिए? विद्यालय को किसके लिए व्यक्तिक, व्यक्तिगत नहीं, वैयक्तिक भिन्नताओं को पूरा करना चाहिए? तो व्यक्तिक शिक्षार्थियों के मध्य खाई को कम करने के लिए, व्यक्तिक शिक्षार्थियों के मध्य खाई यानी उनके बीच जो दरार है उनको कम करने, तो वैयक्तिक शिक्षार्थियों के लिए, किसी विशेष शिक्षार्थी के लिए नहीं। अगला, विद्यार्थियों के निष्पादन और योग्यताओं को समान करने के लिए, उनकी योग्यताओं को आप समान कर सकते हो, कभी नहीं कर सकते हो। यह समझने के लिए कि क्यों शिक्षार्थी सीखने के योग्य या अयोग्य हैं, बिल्कुल सही बात। अगर आपने ये सीख लिया कि हमारा छात्र किस बात के लिए नहीं सीख पा रहा है और किस बात को सीखने का योग्य है, आप उसको पढ़ा लेंगे, होशियार कर लेंगे, बिल्कुल सही बात है। ऑप्शन नंबर तीन सही है। चौथा है, व्यक्तिगत शिक्षार्थी को विशिष्ट होने की अनुभूति कराने के लिए, किसी विशेष शिक्षार्थी को आप विशिष्ट नहीं करेंगे, यहाँ पर व्यक्तिगत की बात ही नहीं है कहीं पर, ठीक है, व्यक्तिक। आगे, शिक्षार्थियों के वैयक्तिक भिन्नताओं को संबोधित करने के लिए एक विद्यालय किस प्रकार का सहयोग उपलब्ध करा सकता है? अब वैयक्तिक भिन्नताएँ जो हैं उनको संबोधित करने के लिए एक विद्यालय अपना सहयोग कैसे कर सकता है? इसमें देखिए, बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करना और शिक्षार्थियों को सीखने के अनेक अवसर उपलब्ध कराना बिल्कुल सही क्वेश्चन है। शिक्षा जब भी होगी बाल केंद्रित होगी, अवसर जब भी होंगे अनेक होंगे, विभिन्न होंगे अवसर, एक अवसर से नहीं। तो ये ऑप्शन हमारा सही है। हमेशा देख लीजिए ऑप्शन सही जाने पर जहाँ बाल केंद्रित पाठ्यचर्या हो सबसे पहले, क्योंकि शिक्षा का केंद्र बिंदु बालक होता है और अवसर अनेक हों, वो क्वेश्चन हमेशा सही जाएगा, वो आंसर हमेशा सही जाएगा। अगला है, शिक्षार्थियों में व्यक्तिगत भिन्नताओं को समाप्त करने के लिए हर संभव उपाय करना। शिक्षार्थियों की व्यक्तिगत भिन्नताओं को आप समाप्त नहीं कर सकते हो, ठीक है, और हर संभव उपाय, हर संभव उपाय नहीं करेंगे। जो उपाय संभव हैं वो व्यक्तिगत भिन्नताओं को ख़त्म करने के लिए, समाप्त करने के लिए उपाय कैसे करेंगे, ठीक है, संबोधित करने की बात कर रहे हैं। धीमी गति से सीखने वाले शिक्षार्थियों को विशेष विद्यालय में भेजना बिल्कुल सिरे से गलत है ऑप्शन। दूसरे विद्यालय में विशेष विद्यालय में थोड़ा भेजेंगे, धीमी गति से सीखेंगे, उनका कारण जानेंगे ये धीमी गति से क्यों सीख रहे हैं, उनकी गति को बढ़ाने का प्रयास करेंगे। सभी शिक्षार्थियों के लिए समान स्तर की पाठ्यचर्या का अनुपालन करना, अनुगमन करना। सभी शिक्षार्थियों के लिए समान पाठ्यक्रम, अगर समान स्तर का पाठ्यक्रम, तो सभी विद्यार्थी सीखने में समान तो होते नहीं हैं। तो इस तरीके से ये वैयक्तिक भिन्नताओं को संबोधित करने की बात नहीं हुई है, ठीक है, वैयक्तिक भिन्नताओं को संबोधित करने की बात चल रही है। हम क्वेश्चन को पहले पढ़ेंगे। जब भी आप एग्जाम देने जाएं क्वेश्चन को दो से तीन बार पढ़ें, अपना समय देखते हुए, ऐसा भी ना हो कि आप क्वेश्चन को ही पढ़ते रह जाएं और उसके बाद में ऑप्शन को पढ़ें, सोचें समझें कि हमसे पूछा क्या जा रहा है। सतत और व्यापक मूल्यांकन बल देता है, बोल देता नहीं, यहाँ पर कर लीजिए बल देता है। क्या देता है? बल। किस पर बल देता है? सीखने को सुनिश्चित करने के लिए कि व्यापक स्केल पर निरंतर परीक्षण। सीखने को सुनिश्चित करने के लिए व्यापक स्तर पर निरंतर परीक्षण। परीक्षण तो बिल्कुल है ही नहीं शिक्षा में, निरंतर परीक्षण। सीखने को किस प्रकार अवलोकित, रिकॉर्ड और सुधारा जाए, इस पर बल देना, बिल्कुल सही बात। सीखने को किस प्रकार हम अवलोकित करें, किस प्रकार उसका रिकॉर्ड करें और किस प्रकार उसे सुधारा जाए, यही ऑप्शन हमारा सही जाएगा। शिक्षण के साथ परीक्षाओं का सामंजस्य है ही नहीं बिल्कुल। बोर्ड परीक्षा की अनावश्यकता पर बोर्ड परीक्षा की कोई आवश्यकता ना, तो ये भी गलत हो गया। अगला, गतिक कौशलों में अधिगम निर्योग्यता कहलाती है। गतिक कौशलों में साफ अधिगम निर्योग्यता कहलाती है डिस्प्रेक्सिया। क्या कहलाती है? डिस्प्रेक्सिया। डिस्कैलकुलिया की बात करेंगे तो गणित संबंधी आ जाएगी समस्याएं हमारी, डिस्प्रेक्सिया गतिक संबंधी कौशल। अधिगम निर्योग्यता है एक चिर अवस्था, एक चिर सॉरी एक स्थिर अवस्था, स्थिर अवस्था तो नहीं है। अधिगम निर्योग्यता मतलब कोई बच्चा सीखने में असमर्थ है या <clears throat> उसकी योग्यता नहीं है, तो ये हमेशा रहने वाली तो नहीं है। अगर हमेशा रहने वाली है तो फिर हम शिक्षकों का क्या काम है? तो ये तो गलत हो गया ऑप्शन। एक चर अवस्था, बिल्कुल ये एक चर अवस्था है, समय के साथ ये बदलती है, समझे, स्थिर नहीं है। तो ये ऑप्शन नंबर दो हमारा ठीक जाएगा, सही जाएगा। जरूरी नहीं कि कार्य पद्धति की हानि करें, ये भी गलत जाएगा। समुचित निवेश का साथ सुधार सुधार योग्य नहीं है, बिल्कुल सुधार योग्य है, सुधार हो सकता है अगर समुचित निवेश करें तो। तो ये भी ऑप्शन गलत रहेगा, ऑप्शन नंबर दो सही जाएगा इसका। निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक क्रिया दी गई सूचना के विश्लेषण के लिए प्रयोग में लाई जाती है? आपको कोई सूचना दी गई है, <clears throat> उसका विश्लेषण किस प्रकार आप करेंगे? तो विश्लेषण के लिए हम क्या करेंगे, कैसे उसको जो है समाधान करेंगे, विश्लेषित करेंगे। तो इसमें पहचान करना पहला दिया है, दूसरा दिया है अंतर करना, तीसरा दिया है वर्गीकृत करना। देखिए वर्णन तो नहीं करेंगे, ठीक है, वर्गीकृत भी नहीं करेंगे, अंतर करेंगे। ये ऑप्शन नंबर हमारा दो सही जाएगा, पहचान भी नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? कथन दिया है कौन सा ये सत्य है। इसके लिए देखिए, विकास और सीखना समाज सांस्कृतिक संदर्भों से अप्रभावित रहते हैं। विकास और सीखना दोनों जो हैं समाज और सांस्कृतिक संदर्भ इनसे अप्रभावित रहते हैं, बिल्कुल नहीं, प्रभावित रहते हैं। विकास और सीखना दोनों सामाजिक संस्कृति से प्रभाव के संदर्भ से प्रभावित होंगे, तो ये गलत हो गया। शिक्षार्थी एक निश्चित तरीके से सीखते हैं, शिक्षार्थी निश्चित तरीके से नहीं सीखते हैं, शिक्षार्थी सीखते हैं विभिन्न तरीकों से। तो उसके बाद में है खेलना, खेलने की जगह खेलना पढ़ा जाए। संज्ञान और सामाजिक दक्षता के लिए सार्थक है, बिल्कुल सामाजिक दक्षता और संज्ञान दोनों के लिए बच्चे का खेलना सार्थक है। शिक्षक द्वारा प्रश्न पूछना संज्ञानात्मक विकास में बाधक है, शिक्षक द्वारा प्रश्न पूछा तो ये भी गलत जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा जाएगा? तीन सही जाएगा। ठीक है, अगला है समाजीकरण, शिक्षक एवं पढ़ाए गए के बीच संबंध। समाजीकरण क्या है? शिक्षक और जो पढ़ाया है उसने सिलेबस कोर्स, उसके बीच संबंध, तो ये तो गलत है। समाजीकरण थोड़ा कहेंगे इसे हम। समाज के ये शिक्षक से संबंध करेंगे पढ़ाई तो ये विशेष व्यक्ति के साथ संबंध हो जाएगा, समाज का संबंध नहीं रहेगा। समाज के आधुनिकीकरण की प्रक्रिया, समाज का आधुनिकीकरण थोड़ा करेंगे हम समाज के शिक्षा के साथ। नेक्स्ट है समाज के मानदंडों के साथ अनुकूलन, बिल्कुल सही। समाज के जो मानदंड हैं उनके साथ अनुकूलन क्या होता है? समाजीकरण, मतलब समाज में ढल जाना, अनुकूलन होना। सामाजिक मानदंडों में परिवर्तन, ये भी मानदंडों में परिवर्तन थोड़ा कर देंगे। तो ये दस क्वेश्चन हमने कंप्लीट किए हैं ओनली दस मिनट में।